जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे मानव के उद्भव और विकास। उद्भव कैसे हुआ, फिर विकास कैसे हुआ, हम लोग कहाँ से, हम लोग कौन जीव से उत्पत्ति हमारी हुई है, हमारे पूर्वज क्या है, ये सब बारे समझेंगे। वास्तव रूप से क्या हम लोग बंदर बोलते हैं या चिंपैंजी, क्या वही हमारे पूर्वज है, या बंदर या चिंपैंजी के भी कोई पूर्वज है, जो बंदर या चिंपैंजी के पूर्वज है उसके भी कोई पूर्वज है। तो हम लोग जिस वर्ग में आते हैं वो स्तनधारी वर्ग है, मेमलिया वर्ग में हम लोग आते हैं। तो वो स्तनधारी मेमलिया वर्ग के जो जीव है, ऐसे तो सारे जीव का संरचना एक ही जीव से हुई है, सारा का पूर्वज एक ही है, ये समझ लीजिए। जो एक हम लोग ये समझते हैं कहाँ से आई, जरा ये देखते कि मानव के उद्भव और विकास समझने के लिए यह आवश्यक है कि हम लोग जैव विकास के क्रम में इनके पूर्वज कौन-कौन है ये समझेंगे। इनके पूर्वज कौन-कौन है, ठीक है ना, या कौन-कौन रह चुके हैं, या कौन कौन-कौन होंगे। हम सभी मानव के मनुष्य और मानव मनुष्य अर्थात हम सब मानव है या मनुष्य अर्थात मानव तथा पैरामीट्स के वर्ग के अंतर्गत, हम लोग जिस वर्ग के अंतर्गत आते हैं तो पैरामीट्स। तो ये पहले जाने कि पैरामीट्स के पूर्वज कौन है। तो पैरामीट्स के पूर्वज, हम लोग पैरामीट्स वर्ग में आते हैं, ये समझ लीजिए। पैरामीट्स के पूर्वज कीटम अक्षक, कीटम छक नामक, कीटम ये जो है कीटम छक नामक स्तनधारी जीव के पूर्व जीव, जीव जो है ना पैरामीट्स के पूर्वज है, माने स्तनधारी, ये समझ लीजिए। स्तनधारी कीटम छक, कीटम छक जो कीटम अक्षा होता, अक्षक कीटम अक्षक इसको कहिए, कीटम छक जो है एक जीव है, स्तनधारी जीव कीटम छक, ये जीव है किसके पूर्वज, ये किसके पूर्वज है, पैरामीट्स के पूर्वज। अब पैरामीट्स में एक स्तनधारी जीव आ गए, ये स्तनधारी जीव हो गया पैरामीट्स। अब पैरामीट्स के वर्ग में कौन-कौन आते हैं ये जरा देख लीजिए कि पैरामीट्स के वर्ग के अंतर्गत, स्तनधारी वर्ग के अंतर्गत कौन जंतु, अच्छा ऐसा माना जाता है कि पैरामीट्स को वर्ग के जंतु लेमर, देखो पैरामीट्स वर्ग के जंतु कौन जाता है, मा-, ऐसा माना जाता है कि लेमर, बं-, बंदर, लेमर, तेंदुआ, तेम्पुआ या तेम्पुआ नामक एक स्तनधारी जीव है। अब देखिए फिर ये पैरामीट्स ही है, ये पैरामिट्स। पैरामिट्स कितने वर्ग में आगे चल के टूटता है? एक लेमर हो गया, टर्सियर हो गया, न्यू वर्ल्ड मंकी हो गया, और old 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 world monkey. देखो ओल्ड वर्ल्ड मंकी क्या है कि मानव के बहुत करीबी से मिलता जुलता है। पैरामिट्स, देखो पैरामिट्स ही है, पैरामिट्स में ही कौन आया? ओल्ड ओल्ड अथी old world monkey, old world monkey माने पुराने युग के बंदर। तो पुराने युग के जमाने के युग के मन बंदर जो है ना मानव से अधिक मिलते जुलते थे, ये समझ लीजिए। इस वर्ग में हुआ क्या सोजा इस वर्ग में मिलता जुलता था कौन? पुराने युग के। आ देखो जरा ये सम स्तनधारी जीव थे जो कैरो क्रेटो क्रेटोसिस क्रेटोमिसी मिसी क्रेटोसियस क्रेटोसियस पूर्वज कीटम भक्षण स्तनधारी जीव थे। क्रेटो, ये जरा समझ लेते हैं हम लोग। क्रेटोसियस जो है ना कीटम भक्षम जो है ना कीटम भक्षम कीटम कीटम छक, जिसको हम लोग एंसेटिव भोयर इंसेटिव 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 भोयर कहते हैं, ये हो गया। तो इंसेटिव भोयर जिसको कीटम कीटम छक कीटम छक स्तनधारी जीव, ये क्रियोटियस अवधि के जीवित है। क्रियोटियस अवधि के जीवित जागता, जीवित और जागता हुआ उदाहरण है ये कीटम छक जो है ना, कीटम छक जीव ऐसा है। अब जरा देख लेते हैं कि इसका जो है ना हिंदी नाम जो है ना तनी उच्चारण में गड़बड़ाता रहता है। तो कीटम छक स्तनधारी जीव है। पैरामिट्स फिर बन गया। पैरामिट्स के अंतर्गत कौन हुआ? टेम्पुआ आया, टुप टुम टुपिया टुम्पिया आया, लेमर आया, बंदर आया। अब फिर पैरामिट्स, ये पैरामिट्स कितने में? तो लेमर में टूट गया। ये जरा देख लेते हैं कितने में टूटे हैं, लेमर में। फिर टर्सियर हो गया, न्यू वर्ल्ड मंकी। और न्यू वर्ल्ड मंकी जो है ना मानव से मिलता जुलता था, लेकिन इसमें कारण क्या आ गया? अब देखो इच्छा मिलता जुलता था ये पैरामिट्स स्तनधारी जीव जो है मानव से मिलता जुलता था। इसमें दो तीन प्रकार बहुत सारे वर्ग टूट गया, टर्सियर हो गया, मंकी हो गया, ओल्ड न्यू वर्ल्ड मंकी हो गया, ओल्ड मंकी है, एप्स हो गया, मनुष्य हो गया। अब इसमें क्या हो गया, ये एप्स में बहुत सारे थी, ये ऐप में क्या हो गया, कोई ऐप ऐसा था या मंकी में भी क्या हो गया, ये बंदर में भी कोई बंदर ऐसा था जो थ्रू ट्री जिसको हम लोग कहते हैं क्या शब्द के ट्री थ्रू, ट्री थ्रू, ये जरा देख, ट्री थ्रू, ट्री थ्रू का मतलब मन पेड़ पौधे पर रहते थे। ये ट्री थ्रू कहाँ रहते थे? पेड़ पौधे पर रहते थे, समझ रहे? ट्री थ्रू कहाँ रहते थे? पेड़ पौधे पर रहते थे। टर्सियर अवधि के जो है ना, जो भी पैरामिस्ट के उद्भव और विकास टर्सियरी, पैरामिस्ट के उद्भव और विकास टर्सियरी युग में हुआ नहीं, इसलिए इसका नाम रखा गया टर्सियर पैरामिस्ट। अब पैरामिस्ट में बहुत सारे वर्ग आ गए, एप्स आ गए। इसके बाद आगे चल के ये पेड़ पर रहने लगे, बंदर में भी कोई बंदर पेड़ पर रहने लगे, एप्स हो गया या चिंपैंजी हो गया, जो बहुत सारे एप्स में टूट गया। इसके बाद ये किसमें टूट गया? चिंपैंजी में आ गया। चिंपैंजी इस समय टूटता हो, माने इतने वर्ग में पैरामीट्स चलता। इसी वर्ग में हमारा, हम एक मनुष्य आ गया, मैन आ गया। ये जरा देख लेते तो पैरामीट्स के ही वर्ग है ये सारे। अब कहा जाता है जो जरा देख लेते हैं कि टर्सियर अवधि में जो भी पैरामीट्स का उद्भव, टर्सियर अवधि में, टर्सियर अवधि में ये टर्सियर, टर्सियर है, टर्सियरी, इस टर्सियर अवधि में जो हुआ इसका नाम रखा गया टर्सियर। इस टर्सियरी अवधि यानी कि टर्सियर अवधि में जो भी पैरामीट्स के उद्भव यानी विकास हुआ, उस पैरामीट्स के जो है ना विकास कितने वर्ष हुआ, तो जरा देख लेते हैं, पचहत्तर से साठ मिलियन वर्ष पूर्व, पचहत्तर से साठ मिलियन वर्ष पूर्व। अब देखिए पैरामीट्स के पूर्वज क्या हो गया, कीटम छक, कीटम छक जो है ना, कीट मक्षक या कीट मक्षक लिखो इसको, पढ़ो कीट मक्षक। तो पैरामीट्स के पूर्वज कौन हो गया? कीट मक्षक स्तनधारी जीव। अब पैरामीट्स टुम्पिया, टुपिया में टूट गया, लेमर में टूट गया, बंदर में आ, बंदर इस, ये इसके जाति के पैरामीट्स के श्रेणी की ये जीव है। अब फिर आगे पैरामीट्स कितने में टूट रहा है? लेमर में, टर्सियर में, न्यू वर्ल्ड मंकी में बट गया। ये मंकी अफ्रीका माने साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका में इसका बहुत बड़ी प्रजाति है। ये जरा देखिए इसके नीचे की ओर देखो, अब देखो न्यू ओल्ड मंकी जो है ना कि नासिका का जो न्यू ओल्ड के जितने सारे मंकी जो थे, इस ये मंकी ओल्ड जो युग ओल्ड वर्ल्ड के माने पुरानी दुनिया के जो बंदर जिसे कहा जाता है, वो बंदर का जो नासिका थे वो नीचे की ओर, नीचे की ओर। अब जरा क्या कहा है हम पहले कि पुराने जब पुराने दुनिया के जो भी बंदर वो मानव से मिलता जुलता था, उनमें मासिक धर्म होते थे, सेंसिटिव अंग होते थे, कान होते थे छोटे, हम लोग का कान बड़ा नहीं है छोटा है, माने कि इनका टी एंटीना माने ये बहुत छोटा, तो उनमें भी ये छोटा होता था।
और उस सेंसिटिव अंग होते थे, कान, त्वचा, उसका सेंसिटिव। मासिक धर्म भी उस पुराने ओल्ड के माने पुराने दुनिया के जो है बंदर उसमें होते थे। और श्वसन जो है नासिका जो नीचे में, जरा हम भी देख लेते कि हम लोग का भी ये श्वसन है, नासिका है, ये नीचे में है, इसीलिए वो उसका वो हमारे बहुत करीबी थी। लेकिन ये किससे टूटा था? पैरामीट्स से ही आ गए थे। पैरामीट्स के बहुत सारे वर्ग एप्स में टूट गया, चिंपैंजी में टूट गया, उस चिंपैंजी में भी कई हो गया जो पेड़ पर रहने लगे, कुछ ज़मीन पर रहने लगे, ऐसे करके आते गए। और जो ये टर्सियर युग के जितने भी मंकी थे, मैंने पैरामीट्स से टर्सियर पैरामीट्स, ये पैरामीट जिस युग में जन्मा टर्सियर युग थे, इसीलिए टर्सियर इसका नाम रखा गया। और कितने वर्ष पहले हुए तो साठ से सत्तर मिलियन वर्ष पूर्व, साठ पचहत्तर से साठ मिलियन वर्ष पूर्व इसकी उत्पत्ति हुई है, उद्भव हुआ या उत्पत्ति इस पैरामीट्स को। अब जरा देखते हैं, नासिका भी समझ समझ गए। अब दक्षिण, अब ये वाला जो है ना दक्षिण एशिया या पूर्वी एशिया या मध्य अफ्रीका, पुराने जमाने के जो बंदर थे दक्षिण पूर्व एशिया और क्या कहते हैं अफ्रीका, मध्य अफ्रीका, मध्य पूर्व अफ्रीका में पाए जाते थे और पाए जाते हैं। अभी भी देखिएगा तो ऐसा बंदर का प्रजाति मिलते हैं। पुराने जमाने के बंदर मानव के अधिक करीबी होते थे, ये बात समझ चुके हैं। ये क्योंकि इनकी जो सोचने की मस्तिष्क की जो क्षमता थे ना, पुराने दुनिया के जो बंदर थे इसकी जो मस्तिष्क की जो क्षमता थे क्या थे, बहुत विकसित थे। और ये कहाँ पाया था तो अफ्रीका में, जरा ये समझ लेते हैं हम लोग, अफ्रीका में। और मस्तिष्क बहुत विकसित थे और ये मनुष्य के बहुत करीबी थे। तो कहा गया इसका मतलब मनुष्य की उत्पत्ति इसी एप से हुआ होगा, इसी मंकी से। इसीलिए अगर कहा जाए तो मनुष्य का जो विभक्ति हुआ इसी बंदर से, पेड़ पर रहते थे, कुछ कुछ जमीन पर रहते थे, कुछ गुफाओं में रहते थे, ऐसे करके रहते थे। अब जरा ये Biology की बातें हैं, ये समझ लीजिए ये हिस्ट्री या फिलोसफी की बातें नहीं है, Biology की है। तो अफ्रीका में हुआ, अफ्रीका में अधिक संख्या में हुआ और यहीं पर विकसित हुआ। तो कहा जाता है कि मानव का क्रेडल जो है ना पालना किसे कहा गया है, तो अफ्रीका को मानव का पालना कहा गया है, मानव को पाला सबसे पहले। तो हम लोग फिर मनुष्य में, एप्स के बाद दूसरी क्या आ गए, ये मनुष्य इसमें आ गए। तो अगर हमसे पूछे पूरे ह्यूमन स्पीसीज से, होमो स्पीसीज से, या आप लोग से सवाल करें कि हमारे पूर्वज कौन है, तो हम लोग कहेंगे पैरामेट, प्राइमेट।
प्राइमेट, प्राइमेट हम लोग का क्या है? पूर्वज, P R I M A T E, primate हम लोग का क्या है? पूर्वज है। हम लोग का उत्पत्ति वहीं से। ये नहीं कि हम लोग का बन अथी पूर्वज बंदर है या चिंपैंजी है, बंदर या चिंपैंजी हम लोग को तो रिश्तेदार में आ रहा है, देख लीजिए ये ऐप हो गया, ये चिंपैंजी हो गया, सब हम लोग का क्या है, बहुत करीबी है, रिश्तेदार है, बहुत करीबी का है, हमरे ही जाति स्पीसीज का है। इसीलिए हम लोग का स्पीसीज वन स्पीसीज है, होमो स्पीसीज। हम लोग का पूर्वज कौन है? हम लोग का पूर्वज है पैरा प्राइमेट, ठीक है ना, ये समझ लेते हैं। अब देखिए मनुष्य के पूर्वज, तो मनुष्य के पूर्व पूर्वज आज से पंद्रह मिल पंद्रह मिलियन वर्ष पूर्व इसकी पता लगाई गई, जो एक होगा डाइफोथियस तथा रामो रामापिथियस, डाइफोपिथियस और रामापिथियस, जरा ये देख लेते हैं, ये सब समझ लिए हैं। अब हम जरा देखते हैं इसमें कि क्या बात है, ये जरा अच्छी से समझ लेते हैं। ये समझे हैं कि हम लोग का पूर्वज आपका कीट कीट मक्षक, ठीक है ना, पैरामेट्स के पूर्वज है। पैरामेट्स से किस क्या क्या बना है? मनुष्य, एप्स, चिंपैंजी, पुरानी दुनिया के बंदर, नई दुनिया के बंदर, टर्सियर युग के बंदर, टर्सियर पैरामेट्स, लेमर पैरामेट, ये भी लेमर है, ये भी पैरामेट्स के ही एक जाति है, वर्ग क्या है, वर्ग से कट के आते हैं। अब जरा देखते हैं कि भाई मनुष्य के जो है ना पूर्वज, तो पूर्वज तो ये समझ लीजिए कि पैरामेट्स हो गए। अब इसकी पता कैसे लगाई गई ये जरा समझते हैं। अगर ये सब पता रहेगा ना कि हमारे पूर्वज कौन है, हम कितने पहले इस धरती पर आए और कितने स्पेसीज है, ये सारे यदि समझ में आ जाएगा और सही ढंग से, तो ज़मीन पर पाँव टिके रहेंगे और हम किसी बात को ये नहीं समझेंगे कि एक हम ही हैं। तब ये समझ में आ रहेगा कि भाई नहीं, ये दुनिया बहुत बड़ी है, यहाँ कितने क्या चीज़ है वो किसी के पता नहीं है। सारे चीज़ को समझ के और स्थिर से तब रहिए, जब तक ना समझ रहे तब तक नहीं। तो देखो मनुष्य के पूर्वज, तो मनुष्य के पूर्वज हम लोग समझ गए, मनुष्य के पूर्वज हम लोग तो समझ गए कि कौन है पूर्वज, जो है ना लगभग पंद्रह मिलियन वर्ष, पंद्रह मिलियन वर्ष पूर्व डेयोपेथिस, डायोपीथी यही है ना, डायोपिथिक्स, डायोपिथिक्स और रामापिथिक्स, रामापिथिक्स, डायोपिथिक्स और रामापेथिक्स नामक नर वा, वानर विद्यमान थे। नर वानर विद्यमान थे। और इसके गुण मनुष्य के बहुत करीबी गुण से मिलता जुलता था। पैरामिस्ट का गुण भी मनुष्य के बहुत करीबी से। देखो पैरा कीट जो सबसे पहले तो याद है कि कीट मक्षक जो है नामक स्तनधारी जीव। और एक बात समझ लीजिए कि सभी जीव की जेनेटिक यदि देखा जाए, वो पेड़ पौधे पादप हो या एनिमल हो, देखा जाए तो सबका जेनेटिक अंततः मिलता है, जेनेटिक गुण जो है डीएनए एक जैसे मिलता है। इससे यह भी पता चलता है कि सभी जीव की उत्पत्ति कहीं ना कहीं एक ही जीव से हुआ है। तो डायोपेथिक्स और रामोपेथिक्स नाम का एक नर वानर बंदर बंदर था। इन लोगों के शरीर जो है ना मानव की जैसे शरीर से हुआ करता था, जैसे मानव अभी है वैसा। तो मानव की तरह वो नहीं जैसे अभी हम लोग, क्योंकि समय बीतता गया। आज से 2.1 मिलियन वर्ष पूर्व जो है ना, बिग बैंग के अनुसार आज से 1.2 मिलियन मिलियन वर्ष पूर्व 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 बिग बैंग के, बिग बैंग के अनुसार मानव में सबसे बड़ी क्रांति जो हुआ ना, टर्निंग पॉइंट हुआ कि वो चार पांव से दो पांव पर आ गए, दूर तक देखने लगे। मानव का ब्रेन विकसित होने होने लगा था और वो सोचने लगे थे। और कहा जाता है जीव विज्ञान के अनुसार और साइंटिफिकेशन के अनुसार, वैज्ञानिक सिद्धांत के अनुसार कि ब्रेन जिस मस्तिष्क इस सारे जीव में, उच्च श्रेणी के जीव में मनुष्य आते हैं, इसमें मनुष्य का ब्रेन थिंकिंग बहुत ज़्यादा करता है। और कहा गया कि ओजन के हिसाब से, कि शरीर के ओजन के हिसाब से ब्रेन का ओजन रहता है। तो शरीर के अनुपात और ब्रेन का अनुपात, तो ब्रेन, ब्रेन का ओजन शरीर के ओजन के अनुपात से मिला करके कहा गया जिसकी ब्रेन की ओजन ज़्यादा रहेगा वही ज़्यादा सोचेगा। तो शरीर के अनुपात भी लगाता है, ये नहीं कि अब हाथी है तो हाथी का वजन तो दिमाग तो बहुत बड़का होता है, ब्रेन चार के जी पाँच के जी का, तो ये नहीं कि सबसे बेसी वही सोचेगा। जरा ये भी देखिएगा कि हाथी कितने के जी का है, तो ब्रेन का जो है ना वेट शरीर के अनुपात से मिला जाता है। शरीर, मानव का शरीर साठ सत्तर किलो का रहता है, उसका ब्रेन बारह सौ साठ ग्राम का होता है, तो इसलिए सबसे अधिक सोचते हैं मानव। तो सबसे टर्निंग पॉइंट उस बिग, बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार यही हुआ कि 1.2 मिलियन वर्ष पूर्व दो चार पाँव से दो पाँव पर आकर दूर तक देखने लगे, शिकार करने लगे। और उसी समय एक रामोथिसिक नामक जैसे बंदर, जो कि डायफोथिसिक नामक वन मानुक, वन मनुष्य जिसको हम लोग कहते हैं, जैसे एप वन मनुष्य जैसे रामो डेफोथिसियस, ये जो है डेफोथिसियस नामक ये मानव, ठीक है ना, ये डेफोथिसियस जो है ना, ये हुआ क्या, सो जरा देख लेते हैं। ये हो गया आपका क्या कहते हैं डेपोथिसियस, माने वन मनुष्य, वन मनुष्य हुआ ये। वन में रहने, वन जंगल में रहने वाले के वन मानुष हो गया, जिसे एप कहा गया। इसको क्या कहा गया, एप, जिसे हम लोग एप कहते हैं। तो कहीं ना कहीं हम लोग देखते हैं कि एप हम लोग का रिश्तेदार में आ रहे हैं, जो कि हमको पूर्वज क्या है, प्राइमेट्स है, प्राइमेट्स। ये समझते रहिए। इनकी जीवन जो है ना हम लोग से मिलता जुलता रहे, बहुत सारे मिलते जुलते रहे सारी चीज़ के बातें के हिसाब से। और अगर कहा जाए तो विश्वास को आगे बढ़ाते हुए अगर हम लोग बोलेंगे, अगर विश्वास रखते हैं तो इसको आधे होते थे चार से पाँच, तीन से चार मिलियन वर्ष पूर्व या चार से तीन, तीन मिलियन वर्ष पूर्व मनुष्य और नर वानर गण, मनुष्य और नर वानर गण, आज से अगर हम लोग विश्वास करते हैं तो चार से तीन वर्ष, चार से तीन मिलियन वर्ष, मिलियन वर्ष पूर्व वो नर वानर, जिसे हम पैरामेट, पैरामेट्स कहते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पैरामेट्स, नर वानर पैरामेट्स मनुष्य के रूप के आकार को देखने को मिला। जैसा मनुष्य का गुण है सेम वैसा वो कहाँ मिला वो जरा देख लेते हैं। तो पूर्वी ये पैरामीट्स जो मिला मनुष्य के आकार के जो थे, ये पूर्वी, पूर्वी अफ्रीका में कहाँ मिला था, पूर्वी अफ्रीका में मिला था। बड़ा ही टर्निंग पॉइंट ऑफ पूर्वी अफ्रीका में विचरण, यानी कि कहाँ देखा गया, तो देखा गया ऐसा खोज करता हो कि सिद्धांतों के अनुसार कि विचरण करते थे, घूमते हुए देख, देखने को मिला गया। ये लोग संभवतः ऊंचे, देखो ये वानर पैरामिट्स, नर वानर जो पैरामिट्स से नर वानर, ये पैरामिट्स ही है, इसीलिए नर, नर वानर वनमानुष एप्स जिसको हम लोग कहते हैं, ये पैरामिट्स नर वानर ये जो है ना मिला। संभवतः इनकी ऊंचाई ज़्यादा नहीं होती थी, इनकी ऊंचाई चार फुट होती थी, चार फुट।
इतना ही होती थी। ये नहीं कि बहुत बड़ा लंबा भयंकर होता था। जैसे रामायण में नहीं दिखाते हैं, कुंभकर्ण जी को इतना बड़ा भयंकर बना देते हैं। उतना बड़ा भयंकर अभी आदमी सरवाइव कर सकता है जितना बड़ा उसमें दिखा, काल्पनिक दिखाता है। नहीं ना, लेकिन काल्पनिक दिखाता है तो ये घटना, ये समझे कि है काल्पनिक, लेकिन ये सारे चीज़ घटना घटी है और विश्वसनीय है इसलिए, और ये हमारे ग्रंथ है, इसको अपमानित कभी नहीं। जैसे इस बीच में एक फिल्म रिलीज हुआ जिसका नाम था आदि पुरुष, वो हमारे सभ्यता और संस्कृति के विरुद्ध में हो रहे थे। उसमें जो वस्त्र दिखाया गया, उसमें जो है ना मॉडर्न के हिसाब से राम वैसा रहता है, रावण वैसा रहता है, कुंभकर्ण मेघनाथ वैसा रहता है, एकदम से डिजाइन दाढ़ी का आदमी अभी मॉडर्न दाढ़ी रखल था। अरे ऐसा मॉडर्न दाढ़ी दिखाया गया है क्या रा, रामानंद सागर में? नहीं ना, इसीलिए वो सब नहीं ज़्यादा ध्यान देना है। देखिए कि सभ्यता में रह के पर एकदम एक सभ्यता सब बन के रहा। सीता को जी को देखिएगा रामायण में सब बन के रहा, कितनी अच्छी लगे। उसमें जो सीता एकदम से कपड़ा उपड़ा उतार के कहने दन साड़ी पहना दिया गया आदि पुरुष वाला फिल्म में, ये सब क्या हम तो देखे नहीं, वैसे कट खुट के न्यूज़ वाला सब दिखाता रहा तो फेसबुक वेसबुक सब पर देखते रहे। तो पैरामीट्स नामक निर्माण संभवतः चार फीट होते थे, किंतु ये खड़े होकर चलते थे। बहुत बड़ी बात यही हुआ कि ये खड़े होकर के चलते थे। चार मिलियन वर्ष पूर्व जो है ना ये लोग खड़े होकर के, यही चार से तीन अर्थात इतने के लपेट में आ रहा है, एक दो के डेढ़ मिलियन एक दो मिलियन वर्ष इसी के वर्ष पूर्व में ये लोग खड़े होकर चलना सीख लिया था। बिग बैंग सिद्धांत के अनुसार 1.2 मिलियन वर्ष जो है ना पूर्व पूर्व जो है ना मनुष्य खड़ा होकर के चलना सीख लिया था, जबकि ये जो पैरामीट्स नाम का था ये इतने में ही खड़ा होकर चल रहे थे, अर्थात कहीं ना कहीं ये पैरामीट्स से हम लोग का पूर्वज आ रहा है, तो पूर्वज थे। अब जरा इससे आगे अगर पैरामीट्स है ये सारे आगे क्या समझे कि कीट मक्षक नामक जीव किसके पूर्वज थे? पैरामीट्स के। पैरामीट्स से क्या बने? बंदर बने, एप बने, मनुष्य बने, ये सारे विभक्त ट्री थ्रू रहने वाले, पेड़ पर रहने वाले बंदर थे। पेड़ पर से नीचे पर आए, चार पाँव से दो पाँव पर आना, दूर दूर तक देखने लगे, ये सारे बात समझे। और हर चीज़ टूटा था पैरामीट्स से ही टूटा है। तो अर्थात हम लोग का पूर्वज कौन है? तो प्राइमेट या प्राइमेट्स। तो प्राइमेट्स हम लोग का पूर्वज है। और समझ लीजिए अभी तो ये जाति स्पेसीज नहीं पढ़े हैं कि कितने स्पेसीज है, जब पढ़ेंगे कि कितने स्पेसीज है तब तो समझ में आ जाएगा कि हम लोग का हस्ती क्या है इस पर, हम लोग किसके बराबर है, हम लोग सीरियस रहेंगे या ना रहेंगे, ये पता लग जाएगा।
तो इससे आगे अगले दिन पढ़ेंगे हम लोग, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। यदि इसमें कीटम मक्षक नामक उसके उच्चारण में जो है ना हमको कुछ दिक्कत आ रहा था, तो कीटम, कीट मक्षक नामक जो है ना वो पैरामिट्स के, के पूर्वज हो गए। पैरामिस्ट हम लोग के पूर्वज हो गए, बंदर, चिंपैंजी, इन सब के पूर्वज कौन है? बंदर, चिंपैंजी, ये क्या कहते हैं, ऐप, इस सब के पूर्वज कौन है? प्राइमेट्स। ये समझ लीजिए। तो हम लोग का भी पूर्वज कौन है? प्राइमेट्स, क्योंकि प्राइमेट्स से ही टूट के हम बने। हमारा वर्ग ये हो गया कि पेड़ पर रहने लगे और कुछ वर्ग जंगल में इधर उधर घूमने लगे। जिन जो जंगल में घूमने लगे वही में से हम हैं, वही में से हम हैं और खड़ा होके चलने लगे। सबसे पहले चला पूर्वी अफ्रीका में, इसीलिए अफ्रीका को कहा गया है, अफ्रीका को ये कहा गया है कि क्रैडल ऑफ द वुमेन, माने मानव के अति ह्यूमन, ह्यूमन माने कि मानव मनुष्य के पलना कहा गया है अफ्रीका को। सबसे पहले वहीं विचरण करते हुए पाया गया। तो इस सारे बातें को समझे। अगर इस समय यदि कहीं किसी प्रकार का दिक्कत हो तो बताइएगा, इससे बेहतरीन ढंग से चाहेंगे कि समझ आइए आप लोग को और समझे। देखिए ऐसे करके ये अच्छी से सरलता ही सम से ही धीरे धीरे ही बोलना, सरलता से ही बोलना ठीक रहता है, इन्हें कि कस के बोलना ऐसे करके बोलना चाहिए। तो अगले क्लास हम लोग अगले दिन पढ़ेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।